इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
GNC Alpha-Lipoic Acid Tablet सार्वभौमिक एंटीऑक्सीडेंट माना जाता है, जो पानी और वसा घुलनशील यौगिकों सहित कई कार्य करता है। यह मुक्त कणों से छुटकारा पाने और ऑक्सीडेटिव तनाव को कम करने में मदद करने के लिए विटामिन ई, विटामिन सी और ग्लूटाथियोन सहित उपयोग किए गए एंटीऑक्सीडेंट को पुनः चक्रित करता है। ये बड़ी चतुराई से ग्लूकोज अणुओं को तोड़कर उन्हें बड़ी मात्रा में ऊर्जा में परिवर्तित करता है, जो शरीर में होने वाली सभी जैविक प्रक्रियाओं का भरपूर समर्थन करता है। यह आपको पूरे दिन जीवंत और उत्साही महसूस कराने के लिए शारीरिक और मानसिक थकान को कम करने में मदद करता है। अल्फा लिपोइक एसिड ऊर्जा के लिए ग्लूकोज अणुओं का उपयोग करता है। यह अतिरिक्त ग्लूकोज को हटाकर रक्त शर्करा के स्तर को स्थिर करने में मदद करता है। ये ऑक्सीडेटिव तनाव को दूर करने के लिए एंटीऑक्सीडेंट गतिविधि को बढ़ाता है, जो उच्च रक्त शर्करा के लक्षणों के बेहतर प्रबंधन में सहायता करता है। यह मस्तिष्क और तंत्रिका ऊतकों को ऑक्सीडेटिव तनाव से भी बचाता है। अल्फा लिपोइक एसिड शरीर में ग्लूटाथियोन के स्तर को बढ़ाता है, जिससे आपकी त्वचा चमकदार और एक समान हो जाती है। ये सूरज की क्षति के खिलाफ अपनी एंटीऑक्सीडेंट ढाल को भी सक्रिय करता है और युवा दिखने के लिए उम्र बढ़ने के शुरुआती लक्षणों को उलटने में मदद करता है। यह आपके शरीर में मुक्त कणों को खत्म करता है और सूजन प्रतिक्रिया को कम करता है, जो कुछ सामान्य स्वास्थ्य चिंताओं के गंभीर प्रभावों से राहत दिलाने में मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष एंटीऑक्सीडेंट समर्थन के लिए सार्वभौमिक एंटीऑक्सीडेंट के रूप में कार्य करता है। दो, ये बड़े पैमाने पर ऊर्जा बढ़ाने के लिए ग्लूकोज को कुशलतापूर्वक ईंधन में परिवर्तित करता है। तीन, ये बेहतर स्वास्थ्य के लिए अच्छा रक्त शर्करा संतुलन बनाए रखता है। चार, यह मस्तिष्क और तंत्रिकाओं की इष्टतम कार्यप्रणाली को बनाए रखने के लिए उनकी रक्षा करता है। पाँच, ये त्वचा की चमक में सुधार करता है और जल्दी बुढ़ापे के लक्षणों को दूर करता है। छह, ये सामान्य स्वास्थ्य स्थितियों के लक्षणों से राहत देने के लिए सूजन को कम करता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।